हेलो फ्रेंड, मैं आनंद राज आप सब बीच। देखिए, BPSC TRE 3 में B.Ed जो 22-24 सेशन वाले हैं वो लोग शामिल होंगे कि नहीं होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं। तो देखिए, एक चीज़ सिंपल आपको कह देते हैं कि जब तक आपका रिजल्ट क्लियर नहीं होगा, एग्ज़ाम आपका फाइनल नहीं होगा, तब तक आप फॉर्म नहीं डाल सकते हैं। आप एक बीच में न्यूज़ देखे होंगे कि डीएलएड का जो रिजल्ट आने वाला था 22-24 सेशन का सितंबर में, फिर उसको करके जुलाई में देने का बात कहा गया, क्योंकि देखिए BPSC TRE 3 का जो एग्ज़ाम डेट है वो 24 अगस्त है, तो फॉर्म भरने का डेट हमको लगता है कि जुलाई लास्ट या अगस्त के फर्स्ट वीक तक आपको दिया जाएगा। जब फॉर्म भरने का लास्ट डेट होगा उतना उतना तारीख तक आपका क्या होना चाहिए कि रिजल्ट आ जाना चाहिए, तभी आप क्या कर सकते हैं कि फॉर्म भर सकते हैं। अब देखिए, बहुत सारा यूनिवर्सिटी जो है, क्योंकि BPSC TRE 1 में अपीयरिंग स्टूडेंट को फॉर्म भरने का मौका दिया था, समझे, लेकिन BPSC TRE 2 में अपीयरिंग वाले को मौका नहीं दिया था कि आपका क्लियर होगा तभी आप फॉर्म भर सकते हैं। तो 3 में भी वही होगा कि आपका B.Ed जब क्लियर होगा तभी आप फॉर्म भर सकते हैं। अब देखिए, डिपेंड करता है कि आपकी यूनिवर्सिटी पर, कि देखिए बिहार में जितना भी यूनिवर्सिटी B.Ed करवाती है सबका एग्ज़ाम अलग-अलग समय में होता है। जैसे अभी आप देखिएगा बिहार यूनिवर्सिटी जो है बिहार रिव्यू, वो अपना एग्ज़ाम कैलेंडर जारी की है। तो देखिए बिहार यूनिवर्सिटी में B.Ed फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों का साथ ही में एग्ज़ाम होता है। तो फर्स्ट ईयर का जो एग्ज़ाम है 18 अप्रैल से, और एग्ज़ाम का रिजल्ट देने का जो बात कहा गया है वो जून में कहा गया है। तो ये तो समय पर अपना एग्ज़ाम कैलेंडर बता दी। ऐसे ही सारे यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम कैलेंडर जारी करना चाहिए। और एक और बात आप जान जाइए कि यूनिवर्सिटी ही आपका जॉब देने में क्यों है बाध्य है, क्योंकि जब तक वो समय पर रिजल्ट नहीं देगा तब तक आप फॉर्म क्या कर सकते हैं, नहीं डाल सकते। तो समय पर एग्ज़ाम होगा और समय पर क्या होगा कि रिजल्ट वो जारी करेगा, तभी आप फॉर्म भर सकते हैं, समझे। इसमें यूनिवर्सिटी ही कुछ कर सकती है। जैसे बिहार बोर्ड ने क्या किया था कि डीएलएड का सितंबर में रिजल्ट देने का लक्ष्य रखा था, फिर उसको BPSC TRE 3 को देखते हुए उसको अगस्त में किया गया था। ऐसे भी यूनिवर्सिटी को जल्दी से एग्ज़ाम कंडक्ट करवाकर और जल्दी से रिजल्ट देना चाहिए, तभी आप लोग शामिल हो सकते हैं जब आएगा आपका BPSC TRE 3। तो बहुत सारे पूछ रहे हैं कि शामिल होंगे नहीं, तो ये हम नहीं बता सकते हैं। जब एग्ज़ाम यूनिवर्सिटी आपका समय पर कंडक्ट करवाकर समय पर रिजल्ट दे देगा, यानी आपका अगस्त से मतलब 1 अगस्त मतलब पहले जब फॉर्म का लास्ट डेट हो उससे पहले तक, तो आप इसमें फॉर्म बिल्कुल भर सकते हैं, समझ गए। तब आपको सॉल्यूशन आ गया कि सब पूरा डिपेंड आपके यूनिवर्सिटी पर है। जब एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी वही, क्योंकि एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना उसी का है, उसी को रिजल्ट देना है, समझे, वही आपका क्या है कि वही क्लियर कर सकती है। तो सब यूनिवर्सिटी को क्या होना चाहिए कि अपना एग्ज़ाम कैलेंडर जारी करना चाहिए कि हम यह एग्ज़ाम लेंगे। और देखिए एक और चीज़ बता देते हैं कि देखिए बिहार के जो राज्यपाल हैं वो बहुत एक्टिव है, समझ गए, बहुत बहुत ज़्यादा एक्टिव है। तो देखिए सबको निर्देश दिए हैं जितना भी यूनिवर्सिटी को सबका एग्ज़ाम एक समय में होना चाहिए। जैसे ही आप देखिएगा अभी ग्रेजुएशन में जो चार साल वाला जो लागू हुआ है उसमें देख रहे हैं सब यूनिवर्सिटी को एक साथ बोला गया है कि इतना तारीख से एग्ज़ाम लेना है, इतना तारीख को रिजल्ट जारी करना है। तो वैसे ही हमको लगता है कि आपका बीएड वगैरह जो और भी कोर्स जो है कि सब यूनिवर्सिटी का सेशन एक जैसा हो कि इतना में आप एग्ज़ाम कंडक्ट करवाइए, इतना में आप रिजल्ट जारी कीजिए, समझे कि एक रुकता बना रहे कि जैसे मान लीजिए कोई यूनिवर्सिटी में पीजी का एडमिशन आया तो पीजी का एडमिशन आया तो एक यूनिवर्सिटी का रिजल्ट आ गया तो दे दिया, दूसरा यूनिवर्सिटी का नहीं आया तो नहीं भर पाया, तो ऐसा नहीं। इसीलिए हमको लगता है कि सब यूनिवर्सिटी का सेशन एक जैसा हो कि सबका एक समय रिजल्ट आए और सब लोग फॉर्म फिलअप कर दिए। देखिए इससे घाटा क्या होता है कि मान लीजिए कोई स्टूडेंट है बिहार यूनिवर्सिटी कर रहा है और उसका मान लीजिए रिजल्ट आ गया, फॉर्म भर लिया, कोई दूसरा यूनिवर्सिटी से कर रहा है और उसका रिजल्ट नहीं आया तो क्या वो फॉर्म नहीं भर पाएगा, बिहार ही में देख रहे हैं। तो इसीलिए एक रूपता होना चाहिए, समझे, सब यूनिवर्सिटी में। Thank you.